नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी YouTube channel SK agriculture में। आज की इस वीडियो में सोयाबीन की खेती को लेकर हम आपको वो बातें बताएंगे जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। अगर आपके इलाके में भी रुक रुक कर या लगातार बारिश हो रही है तो ऐसे वो कौन से चार काम हैं जो आपको अपने सोयाबीन की फसल में कंटिन्यू करते हैं, करते रहना है, जिसकी वजह से आपके सोयाबीन में किसी भी प्रकार के फूल और फलियों की कमी नहीं होगी और आपको पैदावार में किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं उठाना पड़ेगा। सो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना ताकि वीडियो आगे भी आपको देखने को मिलती रहे। बिना स्किप किए लगातार चारों बातों को सुनकर जाना ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई भी शंका ना रहे और आपसे किसी भी प्रकार की फसल में कोई गलती ना हो जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं उन सभी बातों के बारे में। तो सबसे पहला काम तो आपको यही करना है किसान भाइयों कि लगातार बारिश होने पर या रुक रुक कर बारिश होने पर खेत में पानी का जमाव होना शुरू हो जाता है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि खेत में कहीं पर भी पानी खड़ा नहीं रहना चाहिए और पानी का जमाव नहीं होना चाहिए। खेत से रास्ता बनाकर पानी को बाहर निकालें। पानी जहां पर खड़ा रहेगा वहां पर सोयाबीन ख़राब होगी, तो खेत में कभी भी पानी का जमाव ना होने दें। दूसरा खरपतवार से जुड़ा हुआ पॉइंट है कि लगातार बारिश होने पर हम हमारी सोयाबीन में डोरे और कुल्पे नहीं चला सकते हैं, तो इसकी जगह पर आप खरपतवार नाशी दवाई का उपयोग करके खरपतवार को समय पर कंट्रोल करें, क्योंकि फूल और फलियां आते वक्त भी अगर खरपतवार खेत में पौधे के बराबर मौजूद हैं तो वो फिर आपके फूलों और फलियों पर नुकसान पहुंचाएगा, पौधे की ग्रोथ को भी नहीं होने देगा, जिससे आपकी पैदावार कम निकलेगी। तो फसल खरपतवार मुक्त होना भी बहुत ज़रूरी है। तीसरा जो मुझे लगता है सबसे अहम पॉइंट है कि लगातार बारिश होने पर क्या होता है किसान भाइयों की हमारा जो पौधा होता है वो स्ट्रेच में आ जाता है, जिसकी वजह से उसकी जड़ें ज़मीन से पोषक तत्व लेना बंद कर देती है। ऐसे में कुछ स्थानों पर किसान भाइयों के सामने ये समस्या आ जाती है कि उनकी फसल पीली पड़ना शुरू हो जाती है या उनकी ग्रोथ होना बंद हो जाती है। तो अगर ये समस्या आपके सामने आ जाती है तो ग्रोथ को लेकर या पीलापन अगर आपकी फसल में आ जाता है, तब आपको जो एनपीके वाला जो कॉम्बिनेशन आता है नाइट्रोजन फास्फोरस पोटास का, उसको आपको प्रति एकड़ एक किलो को आप जो वाटर सोल्यूबल में मिलेगा उसका आप उपयोग करें, जिससे कि फसल को ये पोषक तत्व पत्तों से मिल जाएंगे। स्प्रे करोगे तो फिर उसमें फसल में ग्रोथ भी शुरू होगी और उसका पीलापन भी दूर होगा। इसका उपयोग आप तभी करें जब इसकी ज़रूरत हो। चौथा जो पॉइंट है किसान भाइयों, वो भी आ, मुझे लगता है कि अहम पॉइंट है, क्योंकि होता क्या है किसान भाइयों कि लगातार बारिश होने और अत्यधिक नमी की वजह से क्या होता है कि पत्तों के निचली साइड पर इल्लियाँ लग जाती है, जो हमारे फूलों को भी नुकसान पहुंचाती है। पत्तों के नीचे रहती है, ऊपर से हमें दिखाई नहीं देती है, वो हमारे फूलों को और बनती हुई फलियों को नुकसान पहुंचा देती है। तो इसकी वजह से अगर हम लगातार बारिश हो रही है तो आपको क्या करना है कि इल्लियों का स्प्रे भी आपको करते रहना है। भले ही आपने खरपतवार नाशी दवाई के साथ में पहले स्प्रे कर दिया है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर बाद में भी अगर लगातार बारिश हो रही है तो एक स्प्रे आप समय निकाल कर ज़रूर करें, जिससे कि जो इल्लियाँ होगी पत्तों के नीचे की साइड और फूलों को खाने वाली, वो इल्लियाँ भी ख़त्म हो जाएगी और आपकी फसल पूरी तरीके से सुरक्षित रहेगी। तो ये चार काम आपको ज़रूर करने हैं, जिससे कि आपकी सोयाबीन की फसल में अच्छी पैदावार आपको मिले। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।